दोस्तो अगर आपने मिस्टर मी ठोड़ा स्टोरी पार्ट वन और टू अभी तक नहीं देखा है तो पहले अप जागुर से देख लिजे वारना यह स्टोरी आपको पूरी तरीकर समझ में नहीं आएगी पिछली वीडियो में आप लोगों ने देखा था कि सौन अंकल जौन से बताता है कि अंकल जौन आपका ड्राइबर केविन में बंद है और यह सुनकर अंकल जौन दुरहन ट्रक से नीचे उतरे और सौन के पास उस केविन के तरफ जाने लगे केविन के पास पहुचते ही अंकल जौन उस ट्राइबर से पुछते है कि अंदर कौन है लेकिन अंदर से कोई भी आवाज नहीं आ रही होती है बस एक लगता रोने की आवाज आ रही होती है और अंकल जौन यह सुनकर समझ गए कि यह उनका ड्राइबर नहीं है और अंकल और जो भी हो बहुत खातरनाक है इसलिए वो ते ते से दर्वाजे को तोड़ने की गोजिश कर रहा है और इधर गुली भागते भागते जंगल के काफी जड़ा अंदर आ चुका है लगता इसका प्लैन बहुत ही अच्छे से काम कर रहा है मिस्टर मीड इसके ठीक पीछे ही जा रहा है और वो घर से काफी जड़ा दूर हो चुका है इसलिए मिस्टर मीड घर के पास्ते पास्ते बहुत ही टाइन लगेगा और तब तक सायद अंकल जान और सौन ने अपना काम कर लेया होगा गुली यही जोचकर बहुत इजरी से भाग रहा होता है और मिस्टर मीड भी उसका पीचा चोने का नाम नहीं ले रहा है बहुत ही टेजी से उसका पीचा कर रहा होता है क्योंकि मिस्टर मीड गुली को अपने हाँ से जाने नहीं दे रहाता था और इधर अपना बुली भी जंगल में पहुत चुका है लेकिन अभी वो काफी ज़्यदा पीछे है गुली और मिस्टर मीट अभी बहुत ज़रा आगे हैं, बुली को कहीं भी गुली और मिस्टर मीट दिखाई ने देरे होते हैं, इसले बुली जीप की स्पीट को बढ़ा देता है, और काफी तेजी से जेंगल के अंदर जाने लगता है, और इधर गुली भागते भागते काफी ज़रा ठक चुका है, लेकिन मिस्टर मीट से बचने के लिए गुली फिट भी भाग रहा होता है, लेकिन तब ही गुली का पैर एक पत्थर ज़रा आता है, और वह वहीं पर गिड़ कर बियोस हो जाता है, ये देखकर मिस्टर मीट को क सबने लगता है क्योंकि गुली ने मिस्टर मीट को बहुत ही जादा तेजी से बाकाया है और वहीं दूसी तरब पीशे बुली भी अपनी जीप को लेकर आ रहा होता है लेकिन बुली को कुछ साफ दिखाई में दे रहा होता है क्योंकि अंधेरा काफी जाड़ा है थोड़ी क्या होगा अब गुली ऑर बुली का यह दोनों मिस्टर मीक से बच पाएंगे या फिर मिस्टर मिट इन दोनों को मार देगा इस अब हम देखेंगे नेक्स पार्ट में तो दोस्तों अगर आप नेक्स पार्ट डेखना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करें चैनल को झाल